दोस्तों, आज आप सुनेंगे sherlock holmes सीरीज की अगली कहानी the adventure of the yellow face Hindi में। ये वसंत का एक शुरुआती दिन था और कई दिनों से मेरे प्यारे दोस्त sherlock holmes के पास कोई केस नहीं था। वो इतना खाली था कि एक दिन मेरे कहने पर मेरे साथ पार्क में सैर करने चला गया, जहां पेड़ों पर पहली हरी कोंपलें फूट रही थीं। दो घंटे तक हम साथ साथ ऐसे ही घूमते रहे। ज्यादातर हम लोग चुपचाप ही घूम रहे थे, जैसा कि वो दो आदमी करते हैं जो एक दूसरे को अच्छी तरह जानते हैं। जब हम वापस बेकर स्ट्रीट पहुंचे तो पांच बजे थे। दरवाजा खोलते हुए हमारे नौकर ने कहा, माफ कीजिएगा सर, कोई आपको मिलने आया था। होम्स ने बुरी तरह से खींचकर मेरी ओर देखा। और ले चलो दोपहर की सैर पर, ये जरूर कोई केस होगा जो तुम्हारी वजह से मेरे हाथ से निकल गया। फिर उसने उस लड़के से पूछा, क्या वो आदमी चला गया? जी हाँ सर। तुमने उसे अंदर क्यों नहीं बुलाया? जी सर, मैंने बुलाया था और वो अंदर आया भी था। उसने कितनी देर इंतजार किया? आधा घंटा सर। वो बहुत बेचैन था। जितनी देर भी यहां रहा पैर पटकता रहा और इधर उधर घूमता रहा। मैं दरवाजे के बाहर खड़ा था और उसकी आवाजें सुन रहा था। फिर वो गलियारे में गया और चिल्लाया, क्या ये आदमी कभी वापस नहीं आने के लिए जाता है? यही उसके शब्द थे सर। मैंने उससे कहा, बस कुछ ही देर का इंतजार और है और सर आ जाएंगे। तब उसने कहा, तो फिर मैं खुली हवा में इंतजार करूंगा क्योंकि मेरा दम घुट रहा है, मैं जल्दी ही वापस आ जाऊंगा। और इतना कहकर वो बाहर चला गया और मेरे लाख कहने पर भी वो रुका नहीं। होम्स ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा, चलो तुमने अपनी पूरी कोशिश की। मुझे बड़ा गुस्सा आता है वॉटसन। मुझे इस समय एक केस की सख्त जरूरत थी और इस आदमी की बौखलाहट से लगता है कि ये काफी जरूरी केस रहा होगा। अरे, टेबल पर तुम्हारा पाइप नहीं है, ये जरूर उसी का छूट गया होगा। ये तो बहुत बढ़िया किस्म के तंबाकू वाला पाइप है। पता नहीं पूरे लंदन में इस तरह के कितने पाइप हैं। जरा मुझे सोचने दो कि इस पर बनी मक्खी इसकी निशानी है। वो आदमी काफी ज्यादा दिमागी परेशानी में होगा, तभी अपना पाइप छोड़ गया जो उसे बहुत पसंद है। तुम्हें ये कैसे मालूम कि वो इसे बहुत पसंद करता है? मैंने पूछा। मेरे ख्याल से इस पाइप की कीमत होनी चाहिए सात शिलिंग और छह पेंस। इसे दो बार जोड़ा गया है, एक बार लकड़ी की डंडी पर और एक बार तंबाकू भरने की जगह पर। ये दोनों जोड़ देखो, इन्हें चांदी से मढ़ा गया है और ये पाइप की असली कीमत से ज्यादा है। ये आदमी इस पाइप की बहुत कद्र करता है, तभी तो इतने ही पैसों में नया पाइप ना खरीद कर इसी को जुड़वाता है।
और कुछ? मैंने पूछा, क्योंकि होम्स पाइप को अपने हाथ में घुमा रहा था और अपने खोए खोए खास अंदाज में उसे गौर से देख रहा था। उसने अपनी लंबी पतली उंगली से उसे थपथपाया, जैसे हड्डी पर लेक्चर देता कोई प्रोफेसर करता है। फिर बोला, पाइप अक्सर काफ़ी दिलचस्प होते हैं। घड़ियों और जूतों के फीतों के अलावा और कुछ भी इतना खास नहीं होता। लेकिन यहाँ जो संकेत मिले हैं, वे ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं हैं। ये आदमी काफ़ी हष्टपुष्ट है, बाएँ हाथ से काम करता है, दांत बहुत अच्छे हैं, आदतों में लापरवाह है और इसे पैसा बचाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे दोस्त ने ये सारी जानकारी बड़ी ही लापरवाही से दी, लेकिन मैंने देखा कि उसने टेढ़ी आँख से मेरी ओर देखा ये देखने के लिए कि मैं उसके तर्क समझ पाया या नहीं। मैंने उससे पूछा, तुम्हें ये लगता है कि सात शिलिंग का पाइप पीने वाला अमीर ही होगा? ये ग्रॉसवेनर मिक्सचर है जो आठ पेंस प्रति तीस ग्राम आता है। होम्स ने अपनी हथेली पर थोड़ा सा टपकाते हुए कहा, क्योंकि इससे आधे दाम पर भी बढ़िया कश मिल सकता है। इससे ये पता चलता है कि इसे बचत करने की ज़रूरत नहीं है। ये लैंपों और गैस के जेट से पाइप को सुलगाता है। ये देखो, ये एक तरफ़ से बिल्कुल जला हुआ है। कोई माचिस ऐसा नहीं कर सकती। एक आदमी पाइप के किनारे माचिस क्यों लगाएगा? पर तुम इसे लैंप पर तब तक नहीं जला सकते जब तक इसका कटोरा झुलस ना जाए। पाइप की दाईं ओर से ये जला हुआ है। इससे मैं समझता हूँ कि ये आदमी बाएँ हाथ का प्रयोग करता है। तुम अपना खुद का पाइप लैंप से जलाने की कोशिश करो और देखो कि स्वाभाविक तौर पर तुम दाएँ हाथ से काम करते हो, इसलिए तुम बाईं तरफ़ को आग के सामने करोगे। तुम एक आध बार दूसरी तरफ़ कर सकते हो, लेकिन बार बार नहीं कर सकते। ये पाइप हमेशा ऐसे ही पकड़ा गया है। फिर इसने अपने एम्बर को काटा भी है। इसके लिए उसे हृष्ट पुष्ट मज़बूत और मज़बूत दांतों वाला होना चाहिए। और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद मैं सीढ़ियों पर उसके चढ़ने की आवाज़ सुन रहा हूँ। इसलिए हमारे पास उसके पाइप के अलावा और बातें भी होंगी जिन पर हम गौर कर सकते हैं। एक पल बाद ही हमारा दरवाज़ा खुला और एक लंबा युवक अंदर आया। उसने अच्छा गहरा स्लेटी सूट पहना था और उसके हाथ में एक भूरा वाइड अवेक था। मुझे वो करीब तीस साल का लगा, जबकि वास्तव में वो इससे काफ़ी बड़ा था। कुछ संकोच से उसने कहा, माफ़ी चाहता हूँ, शायद मुझे दरवाज़ा खटखटाकर अंदर आना चाहिए था। बात यह है कि मैं कुछ परेशान हूँ और इसलिए मैं ऐसा व्यवहार कर रहा हूँ। इतना कहकर उसने अपने माथे पर हाथ फेरा, मानो आधी नींद में हो, और फिर कुर्सी पर बैठा नहीं, गिर गया। होम्स ने अपने दोस्ताना अंदाज में कहा, मैं देख रहा हूँ कि तुम एक दो रातों से सोए नहीं हो। ऐसा करने से आदमी परेशान हो जाता है। वो काम करने से या आनंद उठाने से उतना नहीं थकता जितना कि न सोने से। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि मैं किस तरह तुम्हारी मदद कर सकता हूँ? मैं तुम्हारी सलाह लेना चाहता हूँ। मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ और मेरी पूरी ज़िंदगी जैसे टुकड़ों में बिखर गई है, उस व्यक्ति ने कहा।
यानी तुम मुझे सलाहकार जासूस के तौर पर नियुक्त करना चाहते हो, होम्स ने पूछा। सिर्फ यही नहीं, मैं एक बुद्धिमान व्यक्ति की राय लेना चाहता हूं जो दुनियादारी जानता है। तुम ही मुझे बताओ कि अब मुझे क्या करना चाहिए। उसके बोलने के अंदाज से ऐसा लग रहा था कि उसे ये सब बातें करने में तकलीफ हो रही थी और उसे बहुत कोशिश करनी पड़ रही थी कि वो सारी बात बता दे। ये बड़ा ही नाजुक मामला है, उसने धीरे धीरे कहा। अपने घरेलू मामले को यूं अजनबियों के सामने खोलना किसी को भी अच्छा नहीं लगेगा। ये बहुत दुख की बात है कि मुझे अपनी बीवी का व्यवहार ऐसे दो लोगों के सामने बताना पड़ रहा है जिन्हें मैंने पहले कभी नहीं देखा। मुझे बहुत बुरा लग रहा है, लेकिन मुझे अपनी तकलीफ खत्म करनी है और मुझे हर हाल में सलाह चाहिए। My dear mister Grant Munro, Holmes ने कहना शुरू किया, लेकिन उसकी इस बात पर हमारा मेहमान कुर्सी से उछल पड़ा। तुम मेरा नाम जानते हो? कैसे? मुस्कुराते हुए होम्स ने कहा, अगर तुम अपना नाम गुप्त रखना चाहते हो तो मैं सलाह दूंगा कि अपने हैट के अस्तर पर अपना नाम लिखना बंद कर दो, नहीं तो जिससे बात कर रहे हो उसके सामने हैट को उल्टा कर लो। मैं तुम्हें ये बताना चाहता हूं कि मेरे दोस्त ने और मैंने इस कमरे में कई अजीब रहस्य सुने हुए हैं और हमने कई दुखी लोगों की जिंदगी में शांति भरी है। मुझे भरोसा है कि हम तुम्हारे लिए भी ऐसा कर सकेंगे। क्या मैं तुमसे कह सकता हूं कि समय बड़ा कीमती होता है और इसलिए बिना देरी किए हमें तुरंत पूरा माजरा बताओ। हमारे मेहमान ने फिर से सिर पर हाथ फेरा, मानो उसे बड़ी मुश्किल हो रही हो। उसके हर हाव भाव से मैं समझ पा रहा था कि वो अपने आप में सिमटा हुआ एक व्यक्ति है जो दूसरों के सामने आसानी से नहीं खुल पाता। उसके अंदर आत्मसम्मान है और अपने घाव को दिखाने की जगह उनको छुपाता है। फिर अचानक बंद मुट्ठी को गुस्से से लहराते हुए वो बोला, बात यह है मिस्टर होम्स, मैं तीन सालों से शादीशुदा हूँ। मेरी पत्नी और मैं एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं और एक साथ बहुत खुश हैं। हमारे बीच कभी कोई मतभेद नहीं रहा, न मन से, न वचन से, न कर्म से। लेकिन अब पिछले सोमवार से हमारे बीच अचानक एक अड़चन आ गई है। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि उसकी जिंदगी में और ख्यालों में ऐसा कुछ है जिसके बारे में मुझे कुछ भी नहीं पता। हमारे बीच में एक दरार सी आ गई है और मैं इसकी वजह जानना चाहता हूँ। आगे कुछ और भी कहने से पहले मैं एक बात साफ कर दूं मिस्टर होम्स, मेरी पत्नी एफी मुझसे प्यार करती है। इसके बारे में आप कभी कोई गलतफहमी मत रखना। वो मुझे पूरे दिलोजान से चाहती है और अब पहले से भी ज्यादा चाहने लगी है। मैं ये बात जानता हूँ और महसूस करता हूँ। इसके बारे में मैं कोई बहस नहीं करना चाहता। कोई भी पुरुष बड़ी आसानी से समझ सकता है कि कोई स्त्री उससे मोहब्बत करती है या नहीं, पर हमारे बीच ये एक राज है और जब तक ये राज साफ नहीं हो जाता तब तक हम दोनों के बीच सब कुछ पहले जैसा सहज नहीं रहेगा।
मुझे सारी बात बताओ मिस्टर मुनरो, होम्स ने कहा। मुझे एफी की पिछली जिंदगी के बारे में जो कुछ भी मालूम है मैं आपको बताता हूँ। जब मैं पहली बार उससे मिला वो विधवा थी, लेकिन बहुत ही कम उम्र, सिर्फ 25 साल की। तब उसका नाम मिसेज हेब्रॉन था। जब वो छोटी थी तब अमेरिका चली गई और अटलांटा शहर में रहने लगी, जहां उसने जॉन हेब्रॉन से शादी की, जो एक वकील था और उसकी प्रैक्टिस काफ़ी अच्छी चलती थी। उनका एक बच्चा भी था, लेकिन अचानक उस इलाके में येलो फीवर फैल गया और उसका पति और बच्चा दोनों ही उस महामारी में मारे गए। मैंने उनका डेथ सर्टिफिकेट देखा है। इस बात से उसे अमेरिका से नफरत हो गई और वो एक अविवाहित आंटी के पास रहने मिडल सेक्स के पिनेर में आ गई। मैं ये बता दूं कि उसके पति के पास करीब साढ़े चार हजार पाउंड थे और इस रकम को उसके पति ने इतनी बुद्धिमानी से निवेश किया था कि उसे औसतन सात प्रतिशत सालाना ब्याज मिलता था। जब मैं उससे मिला तो वो पिनेर में छह महीनों से थी। हमें एक दूसरे से प्रेम हो गया और कुछ हफ्तों बाद हमने शादी कर ली। मैं खुद एक व्यापारी हूँ और मैं भी क्योंकि सात आठ सौ कमा लेता हूँ, इसलिए हमारे पास पैसे की कभी भी कमी नहीं थी और हमने नॉर्बरी में अस्सी पाउंड सालाना का अच्छा सा एक विला ले लिया। हमारी ये छोटी सी जगह शहर के पास होते हुए भी गांव जैसी थी। हमारे घर से कुछ दूर एक धर्मशाला और दो घर थे और हमारे सामने वाले मैदान के उस पार एक अकेला कॉटेज था और इनके अलावा स्टेशन तक और कोई दूसरा घर नहीं था। मुझे कई बार व्यापार के सिलसिले में शहर जाना पड़ता था, पर गर्मी में मेरे पास काम कम रहता है और उस वक्त मैं और मेरी पत्नी अपने घर में खुशी से रहते थे। इस बदनसीब घटना के होने से पहले हमारे बीच कोई भी परेशानी नहीं थी। मैं आपको एक बात और बता दूं, जब हमारी शादी हुई थी तो मेरी पत्नी ने अपनी सारी जायदाद मेरे नाम कर दी थी, मेरी मर्जी के खिलाफ, क्योंकि मुझे लगा कि अगर मेरा बिजनेस ठप हो गया तो कितनी मुसीबत हो जाएगी, लेकिन वो ऐसा ही चाहती थी। अब करीब छह हफ्ते पहले एक दिन वो मेरे पास आई और बोली, जैक, जब तुमने मेरा पैसा लिया था तो तुमने ये कहा था कि अगर मुझे कभी भी पैसा चाहिए होगा तो मैं तुमसे मांग लूं। हाँ बिल्कुल, सब कुछ तुम्हारा ही तो है, मैंने कहा। तो मुझे सौ पाउंड चाहिए, उसने कहा। इस बात से मैं थोड़ा बौखला गया, क्योंकि मुझे लगा था कि शायद उसे किसी नई ड्रेस या ऐसी ही किसी चीज़ की ज़रूरत होगी। मैंने उससे पूछा, इतनी बड़ी रकम किस लिए चाहिए तुम्हें? शरारती अंदाज में वो बोली, ओ, तुमने तो कहा था कि तुम सिर्फ मेरे बैंकर हो और बैंकर कभी सवाल नहीं करते। अगर तुम वाकई चाहती हो तो बिल्कुल तुम्हें तुम्हारा पैसा मिल जाएगा, मैंने कहा। हाँ, मैं बिल्कुल चाहती हूँ। और तुम मुझे ये नहीं बताओगी कि तुम्हें ये पैसा क्यों चाहिए? किसी और दिन, लेकिन अभी नहीं जैक।
मुझे इसी बात से संतोष करना पड़ा, हालांकि ये पहली बार हुआ था कि हमारे बीच इस तरह कोई बात राज रही हो। मैंने उसे चेक दे दिया और इस बारे में फिर दोबारा कभी नहीं सोचा। इसके बाद की घटनाओं का इस बात से भले ही ताल्लुक ना हो, लेकिन मुझे लगा कि इस बात का भी जिक्र करना सही होगा। मैंने अभी आपको बताया था कि हमारे घर के पास ही एक कॉटेज है। हमारे बीच सिर्फ एक मैदान है, लेकिन उस तक पहुंचने के लिए सड़क से होते हुए एक गली में मुड़ना होता है। उसके ठीक पीछे स्कॉच फर का एक सुंदर बगीचा है। मुझे वहां घूमना बहुत अच्छा लगता था। करीब आठ महीनों से वो कॉटेज खाली पड़ा था और ये बहुत ही अफसोस की बात थी, क्योंकि वो बहुत ही सुंदर दो मंजिला घर था और उसमें पुराने स्टाइल का पोर्च बना था और चारों ओर बहुत ही सुंदर पेड़ पौधे थे। मैंने कई बार वहां खड़े होकर सोचा है कि ये किसी का कितना सुंदर घरौंदा बन सकता है। पिछले सोमवार की शाम को मैं उस तरफ सैर कर रहा था कि मैंने उस गली से एक खाली वैन आती देखी और कुछ कालीन और सामान यहाँ वहां पोर्च के बगल की घास में पड़े दिखाई दिए। इसका मतलब साफ था कि आखिरकार कॉटेज में कोई रहने आ गया है। मैं उसके बगल से गुजरा और एक फालतू आदमी की तरह वहां रुक कर देखने लगा और सोचने लगा कि हमारे ये नए पड़ोसी कैसे होंगे। तभी मुझे ऐसा लगा कि एक चेहरा ऊपर की खिड़की से मुझे देख रहा है। मुझे नहीं मालूम कि उस चेहरे में क्या था मिस्टर होम्स, पर उससे मेरे पूरे शरीर में झुरझुरी दौड़ गई। मैं थोड़ी दूरी पर था, इसलिए मैं उसके नाक नक्श तो नहीं देख पाया, लेकिन वो चेहरा बहुत ही अप्राकृतिक और अमानवीय था। मुझे तो ऐसा ही लगा और मैं उस इंसान की ओर बढ़ा जो मुझे देख रहा था, लेकिन मेरे ऐसा करते ही वो चेहरा अचानक गायब हो गया। इतना अचानक कि ऐसा लगा मानो कमरे का अंधेरा उसे खा गया हो। मैं पांच मिनट तक इस बात के बारे में सोचता रहा। मैं ये नहीं बता सकता कि वो चेहरा स्त्री का था या पुरुष का, लेकिन उसके रंग ने मुझे सबसे ज्यादा प्रभावित किया था। वो गहरे पीले रंग का था और उसका हर नाक नक्श इतना सटीक और सधा हुआ था कि वो असली लग ही नहीं रहा था। इतना परेशान था मैं और सब कुछ जानने के लिए इतना उतावला कि मैंने ठान लिया कि कॉटेज के नए निवासियों के बारे में पूरी जानकारी हासिल करूंगा। मैंने जाकर उनका दरवाजा खटखटाया। उसे एक लंबी तगड़ी महिला ने खोला जिसका चेहरा कर्कश और रूखा था। उत्तरी लहजे में उसने पूछा, क्या चाहिए? मैंने अपने घर की ओर इशारा करते हुए कहा, मैं तुम्हारा पड़ोसी हूं और वहां पर रहता हूं। मैंने देखा कि आप लोग अभी अभी आए हो, इसलिए मैंने सोचा कि अगर किसी तरह से मैं आपकी मदद कर सकूं तो मुझे खुशी होगी। जब हमें तुम्हारी जरूरत होगी तो हम बुला लेंगे।
उसने बड़ी ही रुखाई से कहा और दरवाज़ा मेरे मुंह पर बंद कर दिया। उसकी इस बदतमीजी से नाराज होकर मैं मुड़ा और घर की ओर चल दिया। पूरी शाम मैं कुछ और सोचने की कोशिश करता रहा, लेकिन रह रहकर मुझे वो खिड़की वाला चेहरा और उस औरत का रूखा स्वर याद आते रहे। मैंने सोचा कि चेहरे वाली बात अपनी पत्नी को नहीं बताऊंगा, क्योंकि वो थोड़ी शर्मीली और जल्दी नर्वस हो जाने वाली है और मैं नहीं चाहता था कि वो भी मेरी तरह परेशान हो जाए और डरे। लेकिन उस रात सोने से पहले मैंने उसे इतना ज़रूर बता दिया था कि उस कॉटेज में कोई रहने आया है। इस बात पर उसने कोई जवाब नहीं दिया। मेरी नींद वैसे तो काफ़ी पक्की है मिस्टर होम्स। हमारे परिवार में ये बात मजाक का विषय है कि रात में कोई भी मुझे जगा नहीं सकता, लेकिन फिर भी न जाने क्यों मैंने जो देखा था उसकी वजह से उस रोज़ मैं गहरी नींद में नहीं सो सका। आधी सोई हालत में मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे कमरे में कुछ हलचल हो रही है और कुछ देर बाद मुझे पता चला कि मेरी पत्नी ने अपने कपड़े पहने और अब अपना नकाब और बॉनेट पहन रही है। मैं हैरान होकर कुछ कहने ही जा रहा था कि तभी मेरी आधी खुली आंखों ने उसका चेहरा देखा जो मोमबत्ती की रोशनी में चमक रहा था और हैरानी और डर के मारे मेरी जबान को जैसे लकवा मार गया। उसके चेहरे पर जो भाव था वो मैंने उस दिन से पहले कभी नहीं देखा था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि उसके चेहरे पर ऐसे भाव भी आ सकते हैं। वो मौत की तरह सफेद पड़ी हुई थी, उसकी सांसें तेज तेज चल रही थीं और वो बार बार घबराकर बिस्तर की ओर देख रही थी, ये देखने के लिए कि कहीं मैं जाग तो नहीं गया। फिर ये सोचकर कि मैं सो रहा हूं, वो चुपचाप कमरे से निकल गई और पल भर के बाद मैंने तेज चरमराहट की आवाज सुनी जो हमारे सामने वाले दरवाजे से आती है। मैं बिस्तर पर बैठ गया और मैंने अपने को छूकर देखा कि मैं सचमुच में जाग रहा हूं या कोई सपना देख रहा हूं। फिर मैंने तकिए के नीचे से अपनी घड़ी निकाली। सुबह के तीन बज रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि सुबह के तीन बजे मेरी पत्नी सुनसान सड़क पर क्या करने गई है। मैं ये सारी बातें सोचता हुआ बीस मिनट तक ऐसे ही बैठा रहा और अपने सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करता रहा। मैं जितना ज्यादा सोच रहा था उतना ही सब कुछ उलझा हुआ दिखाई पड़ रहा था। मैं सोच में डूबा ही था कि मैंने पीछे से दरवाजे को बंद होते सुना और सीढ़ियों पर मेरी पत्नी के कदमों की आहट सुनाई दी। जब वो अंदर आई तो मैंने उससे पूछा, तुम इस वक्त कहाँ गई थी एफी? वो बुरी तरह चौंक गई और उसके मुंह से एक दबी हुई चीख निकल गई। उसके इस तरह चौंकने और चीखने से मैं और भी परेशान हो गया, क्योंकि उसकी आवाज में ग्लानि भरी हुई थी। मेरी पत्नी बहुत खुले स्वभाव वाली स्त्री है। उसको यूं शर्म से छुपते हुए अपने ही कमरे में आते देख और अपने पति की आवाज सुनकर घबराहट से चिल्ला उठने से मैं बुरी तरह परेशान हो गया। एक बहुत ही नर्वस सी हंसी हंसते हुए वो बोली, तुम जगे हुए हो जैक? मुझे तो लगा था कि तुम किसी भी हालत में जाग ही नहीं सकते। तुम कहाँ गई थी, मुझे ये बताओ।
वो असल में मुझे ऐसा लगा कि मेरा दम घुट रहा है और मुझे ताज़ी हवा की ज़रूरत महसूस हुई। मुझे सच में लग रहा है कि अगर मैं बाहर नहीं गई होती तो शायद बेहोश ही हो जाती। इसलिए मैं कुछ मिनटों तक दरवाजे पर खड़ी रही और अब अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जब वो मुझे ये बता रही थी तो उसने एक बार भी मेरी ओर नजरें उठाकर नहीं देखा। उसकी आवाज़ में भी काफ़ी फ़र्क था। मैं समझ गया कि जो भी वो कह रही है वो झूठ है। मैंने जवाब में कुछ नहीं कहा और दीवार की ओर मुंह करके लेट गया। मेरा दिल रो रहा था, पर दिमाग में तरह तरह के जहरीले शक पैदा हो रहे थे। ऐसी क्या बात थी जो मेरी पत्नी मुझसे छिपा रही थी? वो इतने रहस्यमयी तरीके से कहाँ गई थी? मुझे लगा कि बिना जाने मुझे चैन नहीं मिलेगा, पर जब उसने साफ साफ झूठ बोला तो मेरा मन नहीं हुआ कि मैं दोबारा उससे पूछूं। पूरी रात मैं करवटें लेता रहा और अनुमान लगाता रहा, लेकिन किसी भी अनुमान पर मुझे विश्वास नहीं हो रहा था। उस दिन मुझे शहर जाना था, लेकिन मैं बहुत परेशान था और मेरा काम में बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा था। मेरी पत्नी भी मेरी ही तरह परेशान थी और उसकी सवालिया नज़रों से मैं समझ रहा था कि वो जानती है कि मुझे उसकी बात पर यकीन नहीं हुआ है और उसकी समझ में नहीं आ रहा है कि वो अब क्या करे। नाश्ता करते समय हमारे बीच एक भी बात नहीं हुई। उसके फौरन बाद मैं सैर के लिए बाहर निकल गया, ये सोचकर कि मैं सुबह की ताज़ा हवा में सारी बात पर फिर से गौर करूंगा। मैं क्रिस्टल पैलेस तक गया और वहां के मैदान में घंटा भर बिताया। एक बजे तक मैं नॉर्बरी लौट आया। अब हुआ ये कि मेरा रास्ता कॉटेज से होते हुए ही पड़ता था। मैं एक पल के लिए खिड़की की ओर देखने के लिए रुका कि शायद मुझे फिर से उस विचित्र चेहरे की झलक मिले जो मुझे एक दिन पहले दिखा था। मैं वहां खड़ा था और जरा सोचिए मिस्टर होम्स कि उस समय मैं कितना हक्का बक्का रह गया होऊंगा जब मैंने देखा कि अचानक उस घर का दरवाज़ा खुला और मेरी पत्नी उसमें से बाहर निकली। उसे देखकर मैं सन्न रह गया। जब हमारी आंखें मिलीं, मेरे भाव उसके चेहरे के भाव के सामने कुछ नहीं थे। उस पल लग रहा था कि वो वापस उस दरवाजे में समा जाना चाह रही थी और फिर ये देखकर कि कुछ भी छिपाना बेकार है, वो बिल्कुल सफ़ेद पड़ा चेहरा और डरी हुई आंखें लेकर आगे बढ़ी, जिससे उसके होठों की मुस्कुराहट बिल्कुल झूठी लग रही थी। वो बोली, ओह जैक, मैं अभी अभी ये देखने आई थी कि क्या मैं अपने नए पड़ोसियों की कोई मदद कर सकती हूँ। तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो जैक? तुम मुझसे गुस्सा तो नहीं हो ना? मैंने कड़े स्वर में कहा। तो इसका मतलब तुम रात को भी यहीं आई थी। क्या मतलब है तुम्हारा? वो बोली। तुम यहीं आई थी, मुझे पक्का मालूम है। कौन है ये लोग जिनसे तुम इस समय मिलने आई हो? लेकिन मैं यहां पहले नहीं आई थी।
तुम मुझसे ऐसी बात कैसे कह सकती हो जो तुम्हें अच्छी तरह पता है कि झूठ है? तुम बोलती हो तो तुम्हारी आवाज तक बदल जाती है। मैंने तुमसे कभी कोई बात छिपाई है? मैं अभी कॉटेज के अंदर जाता हूं और पूरी बात की जड़ तक पहुंचता हूं। नहीं नहीं जैक, अपने जज्बातों में बेकाबू होते हुए वो बोल उठी। जब मैं दरवाजे तक पहुंचा, उसने मेरी बाहें पकड़ ली और जोर लगाकर मुझे पीछे खींचने लगी। मैं विनती करती हूँ, ऐसा मत करो जैक। मैं वादा करती हूँ कि मैं किसी दिन तुम्हें सब कुछ बता दूंगी, लेकिन अगर अभी तुम अंदर जाओगे तो तुम्हें दुख और तकलीफ के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। मैंने उसे अपने से दूर हटाना चाहा, लेकिन वो और भी कसकर मुझसे लिपट गई। मेरा विश्वास करो जैक, सिर्फ एक बार मेरा विश्वास करो, तुम्हें कभी भी पछताना नहीं पड़ेगा। तुम जानते हो मैं तुम्हारी भलाई के अलावा तुमसे कभी भी कुछ नहीं छिपाती। हमारी पूरी जिंदगी इसी पर टिकी है। अगर तुम मेरे साथ घर चलो तो सब ठीक हो जाएगा, लेकिन अगर तुम जबरदस्ती इस कॉटेज में गए तो आज हमारे बीच अभी इसी पल सब कुछ खत्म हो जाएगा। उसके हाव भाव में इतनी मजबूरी और हताशा थी कि उसके शब्दों ने जैसे मुझे बांध दिया और मैं दरवाजे पर ही खड़ा रह गया। आखिर में मैंने कहा, मैं एक शर्त पर तुम पर भरोसा करूंगा, सिर्फ एक शर्त पर, और वो ये कि ये राज अभी इसी वक्त दफना दिया जाए। तुम अपना राज भले ही अपने तक रखो, लेकिन तुम्हें ये वादा करना होगा कि आज के बाद तुम रात के वक्त यहां नहीं आओगी और ना ही ऐसे काम करोगी जो मेरी जानकारी में नहीं है। अगर तुम ये वादा करो कि ऐसा फिर कभी नहीं होगा तो मैं पिछली सारी बातों को भूलने के लिए तैयार हूं। राहत की सांस लेते हुए वो बोली, मुझे मालूम था कि तुम मुझ पर भरोसा करोगे। वही होगा जैसा तुम चाहते हो, लेकिन यहां से चलो, प्लीज घर चलो। मेरी बाहें खींचते हुए वो मुझे कॉटेज से ले गई। जाते जाते मैंने मुड़कर देखा तो वही पीला सपाट चेहरा ऊपर की खिड़की से हमें जाते हुए देख रहा था। उस प्राणी और मेरी पत्नी में भला क्या रिश्ता हो सकता था? नहीं तो वो रूखी कर्कश सी औरत जिससे मैं पिछले दिन मिला था, वो उससे क्या रिश्ता रखती थी? ये एक विचित्र पहेली थी और मैं जानता था कि मेरा मन तब तक शांत नहीं हो सकेगा जब तक मैं इसे सुलझा नहीं लेता। इसके बाद दो दिनों तक मैं घर पर रहा और मेरी पत्नी भी ईमानदारी से अपना वादा निभाती रही, क्योंकि मुझे अच्छी तरह मालूम था वो घर से बाहर नहीं गई थी। लेकिन तीसरे दिन मेरे पास इस बात का पक्का सबूत था कि सारे वादे भी उसको अपने पति और कर्तव्य से अलग करने वाले इस रहस्यमयी प्रभाव से रोक नहीं पाए थे। उस दिन मैं शहर गया था, लेकिन तीन छत्तीस की ट्रेन की जगह मैंने दो चालीस की ट्रेन ली और जल्दी लौट आया। जब मैं घर आया तो नौकरानी घबराकर हॉल में भागी। मैंने उससे पूछा, तुम्हारी मालकिन कहाँ है?
जी, वो शायद सैर के लिए बाहर गई हैं, उसने जवाब दिया। मेरा दिल फौरन शक से भर गया। मैं ऊपर गया ताकि ये देख लूं कि वो घर पर है या नहीं। ऐसा करते हुए मैंने ऊपर वाली खिड़की से बाहर झांका तो देखा कि जिस नौकरानी से मैंने अभी अभी बात की थी वो मैदान में दौड़ती हुई कॉटेज की ओर जा रही थी। फिर तो मुझे इस बात का मतलब तुरंत समझ आ गया। मेरी पत्नी वहीं गई थी और उसने नौकरानी से कहा था कि मेरे आने पर उसे खबर कर दे। गुस्से से झन्नाता हुआ मैं नीचे दौड़ा कि अभी जाकर सारे किस्से को उजागर कर दूं। मैंने अपनी पत्नी और नौकरानी को जल्दी जल्दी वापस आते देखा, लेकिन मैं उनसे बात करने के लिए नहीं रुका। उस कॉटेज में वो रहस्य छिपा था जो मेरी जिंदगी में अंधेरा ला रहा था। मैंने अपने आप से वादा किया कि चाहे जो हो जाए, ये बात अब मैं राज नहीं रहने दूंगा। जब मैं वहां पहुंचा तो मैंने दरवाजा भी नहीं खटखटाया और ऐसे ही खोलकर अंदर चला गया। ग्राउंड फ्लोर पर पूरी तरह सन्नाटा था। किचन में एक केतली आग पर चढ़ी हुई थी और एक टोकरी में एक बड़ी सी काली बिल्ली बैठी थी। वो औरत कहीं दिखाई नहीं दे रही थी जिसे मैंने पहले दिन देखा था। मैं दूसरे कमरे में दौड़ा, पर वो भी खाली था। फिर मैं सीढ़ियों पर दौड़ा। ऊपर दो और कमरे भी खाली मिले। पूरे घर में कोई भी नहीं था। फर्नीचर और तस्वीरें बिल्कुल सादा सी थीं, सिवाय उस कमरे में जिसकी खिड़की पर मैंने वो डरावना चेहरा देखा था। वो कमरा आरामदायक और सलीकेदार था। मेरा शक और भी गहरा हो गया जब मैंने ये देखा कि मेंटल पीस पर मेरी पत्नी की फोटो रखी थी, जो मेरे आग्रह पर तीन महीने पहले ही ली गई थी। मैं वहां इतनी देर रहा जब तक मैं पूरी तरह आश्वस्त नहीं हो गया कि घर में कोई नहीं है। फिर मैं वहां से चला आया। मेरे दिल पर इतना बोझ था जैसा उस दिन से पहले कभी नहीं था। जब मैं घर में घुसा तो मेरी पत्नी हॉल में आई। मैं इतना गुस्से में और चोट खाया हुआ था कि मैंने उससे बात नहीं की। उसके पास से गुजरते हुए मैं अपनी स्टडी में चला गया। वो मेरे पीछे पीछे ही आ गई और मैं दरवाज़ा बंद नहीं कर पाया। वो मुझसे बोली, मुझे खेद है जैक कि मैंने अपना वादा नहीं निभाया है, लेकिन अगर तुम सारे हालात जान जाओगे तो मुझे पता है कि तुम मुझे माफ कर दोगे। तो फिर मुझे सब कुछ बताती क्यों नहीं हो? मैंने गुस्से में कहा। नहीं जैक, ये नहीं हो सकता। जब तक तुम मुझे ये नहीं बता देती कि उस कॉटेज में कौन रहता है और वो कौन है जिसको तुमने अपनी फोटो दी है, हमारे बीच कोई विश्वास नहीं रह सकता। मैंने गुस्से से कहा और उसके हाथ से अपना हाथ छुड़ाकर मैं घर से बाहर निकल गया। ये कल की बात है मिस्टर होम्स, और तब से मैंने उसे नहीं देखा है। ना ही मुझे इस अजीब घटना के बारे में और कुछ मालूम है। हमारे बीच पहली बार इस तरह की कोई बात हुई है और मैं इतना हिल गया हूं कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं करूं तो क्या करूं।
आज सुबह अचानक मुझे ख्याल आया कि तुम ही मुझे सही राय दे सकते हो, इसलिए मैं जल्दी से यहाँ आ गया और अब मैं बिना किसी शर्त अपने आप को तुम्हारे सुपुर्द करता हूँ। अगर कोई ऐसा मुद्दा है जो मुझसे छूट गया हो तो मुझसे पूछ लो, लेकिन प्लीज़ मुझे ये बताओ कि मैं क्या करूँ। मैं ये परेशानी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ। इस अनूठे बयान में होम्स और मैंने बहुत ही दिलचस्पी ली थी, जो एक ऐसे आदमी ने सुनाया था जो बहुत आवेश में था। मेरा दोस्त कुछ देर चुपचाप बैठा रहा, ठोड़ी पर हाथ टिकाए। आखिर में वो बोला, अच्छा ये बताओ, क्या तुम निश्चित रूप से कह सकते हो कि तुमने खिड़की पर जो चेहरा देखा था वो किसी पुरुष का था? मैंने जितनी बार उसे देखा वो मुझसे काफी दूरी पर था, इसलिए मैं ठीक से कुछ नहीं कह सकता, उसने कहा। पर ऐसा लग रहा है कि तुम्हें उसे देखकर घृणा हुई। उसका रंग बड़ा ही अप्राकृतिक था और नाक नक्श से वो बिल्कुल निष्प्राण लग रहा था। जब मैं उसकी ओर बढ़ा तो वो एक झटके से गायब हो गया। तुम्हारी पत्नी ने तुमसे जो सौ पाउंड मांगे थे वो कितने दिन पहले की बात है? करीब दो महीने पहले। क्या तुमने उसके पहले पति का फोटो देखा है? नहीं, उसकी मौत के कुछ समय बाद अटलांटा में भयानक आग लगी थी और उसके सारे कागजात नष्ट हो गए थे। लेकिन उसके पास उसकी मौत का प्रमाण पत्र तो था। तुमने पहले बताया था कि तुमने उसे देखा था। हाँ, वो तो आग लगने के बाद उसने डुप्लीकेट बनवाया था। क्या तुम किसी ऐसे व्यक्ति से मिले हो जो अमेरिका में उसे जानता था? जी नहीं। क्या वो कभी दोबारा वहाँ जाने की बात करती है? कभी नहीं। वहाँ से कोई पत्र आते हैं? मेरी जानकारी में तो नहीं। शुक्रिया। अब मैं कुछ देर इस बारे में सोचना चाहता हूँ। अगर कॉटेज हमेशा के लिए खाली किया जा चुका है तो कुछ मुश्किल आ सकती है, लेकिन दूसरी ओर जैसा कि मुझे लगता है उसमें रहने वालों को तुम्हारे आने की खबर मिल गई होगी और कल तुम्हारे पहुँचने के पहले ही वे वहाँ से चले गए। शायद अब वे वापस आ गए होंगे और हम आसानी से मामले को सुलझा लेंगे। तो अब मैं तुमको सलाह देता हूँ कि नॉर्बरी वापस जाओ और कॉटेज की खिड़कियों को देखो। अगर तुम्हें लगे कि वहाँ कोई है तो जबरदस्ती अंदर जाने की कोशिश मत करना, बल्कि मुझे और मेरे दोस्त को तार से खबर कर देना। तार मिलने के एक घंटे के अंदर हम तुम्हारे पास आ जाएँगे और मामले की तह तक पहुँच जाएँगे। और अगर अब भी वहाँ कोई नहीं हुआ तो मैं क्या करूँ? उस हालत में मैं कल आकर तुमसे बात करूँगा और तब तक परेशान मत होना जब तक परेशान होने की कोई ठोस वजह ना हो। Good bye. Mister Grant को दरवाजे तक छोड़कर आने के बाद मेरे दोस्त ने मुझसे कहा, मुझे डर है कि ये मामला काफ़ी गड़बड़ है, वॉटसन। तुम्हें क्या लगता है? मुझे तो खौफनाक लग रहा है, मैंने कहा। या तो इसमें कोई ब्लैकमेल का पुट है, या शायद मैं गलती पर हूँ। और ये ब्लैकमेल कौन कर रहा है? मैंने पूछा। ये तो वही प्राणी है जो उस घर के एकमात्र आरामदायक कमरे में रहता है और उसका फ़ोटो मेंटल पीस पर रखे हुए है। मैं कहता हूँ, वॉटसन, उस बेजान चेहरे में कोई बहुत दिलचस्प बात छिपी है। मैं किसी भी कीमत पर इस केस को हाथ से जाने नहीं देना चाहता। क्या तुम्हें कुछ समझ में आया है? मैंने उत्सुकता से पूछा। हाँ, काम चलाऊ तो समझ गया हूँ, लेकिन मुझे ताज्जुब होगा अगर ये सही नहीं हुआ कि इस महिला का पहला पति कॉटेज में है। तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है? उसकी इस घबराहट से कि उसका दूसरा पति उस घर में ना जाए, और क्या बात हो सकती है? जैसा कि मुझे लग रहा है, बात कुछ इस तरह से होगी। ये महिला अमेरिका में शादी करती है। उसके पति को कुछ घिनौनी आदतें पड़ गईं, या कह सकते हैं उसे कोई गंदी बीमारी लग गई, और वो या तो कोढ़ी हो गया या पागल। आखिर में वो उसके चंगुल से छूटकर इंग्लैंड वापस आ गई। उसने अपना नाम बदला और ये सोचा कि वो अपनी ज़िंदगी नए सिरे से शुरू करेगी। वो तीन साल से शादीशुदा थी और सोच रही थी कि वो काफ़ी सुरक्षित है। उसने अपने पति को किसी की मृत्यु का प्रमाण पत्र दिखा दिया कि तभी उसके पहले पति को इसकी भनक लग गई या किसी दुष्ट औरत ने उसे खबर दे दी जिसने उस अपाहिज के साथ संबंध बना लिया था। उसने अपनी पत्नी को लिखा और धमकी दी कि वो आकर उसका पर्दाफाश कर देगा। उसने सौ पाउंड मांगे और एफी ने उन्हें चुका दिया। फिर भी वे यहाँ आ गए और जब पति ने यूँ ही पत्नी को बताया कि कॉटेज में नए लोग आए हैं तो उसे समझ में आ गया कि उसके पीछे लगे वही लोग हैं। वो अपने पति के सोने का इंतज़ार करती है, फिर दौड़कर नीचे जाती है कि उनसे कह सके कि उसे शांति से जीने दें। इसमें कामयाबी न मिलने पर वो अगले दिन सुबह फिर जाती है और जब वो बाहर आ रही होती है तो उसे उसका पति मिल जाता है। वो उससे वादा करती है कि फिर से वहाँ नहीं जाएगी। लेकिन दो दिन बाद वो चाहती है कि वे लोग चले जाएँ, इसलिए एक और कोशिश करती है और इस बार अपनी फ़ोटो भी ले जाती है जो शायद उन्होंने मांगी है। इस मुलाकात के दौरान नौकरानी हड़बड़ाई हुई आती है और बताती है कि उसका पति घर आ गया है, जिससे पत्नी समझ जाती है कि वो सीधा कॉटेज ही आएगा और वो पीछे के दरवाजे से उन लोगों को भगा देती है। फर के पेड़ों के बगीचे में, जिसका पहले ज़िक्र हो चुका है। इस तरह उसे वो जगह खाली मिलती है, लेकिन मुझे बहुत ताज्जुब होगा अगर उसके शाम को वहाँ पहुँचने पर भी वो खाली ही मिलती है। इस अनुमान के बारे में तुम्हारा क्या विचार है?
ये सब मुझे तो तुक्केबाजी लग रही है, होम्स, मैंने कहा। जब हमारी जानकारी में कोई नए तथ्य आएंगे तो हम इस पर फिर से विचार करेंगे। फिलहाल हम तब तक कुछ नहीं कर सकते जब तक हमें नॉर्बरी से अपने दोस्त का संदेश नहीं मिल जाता। हमें ज्यादा देर इंतजार नहीं करना पड़ा। हमने जैसे ही चाय खत्म की वो आ गया। उसने बताया, कॉटेज में किराएदार अभी भी हैं। खिड़की पर चेहरा फिर से दिखा। मैं सात बजे की ट्रेन पर मिलूंगा और तब तक कोई कदम नहीं उठाऊंगा। जब हम ट्रेन से उतरे तो वो प्लेटफॉर्म पर हमारा इंतजार कर रहा था। स्टेशन की रोशनी में हमने देखा कि वो बहुत सफेद लग रहा था और आवेश से कांप रहा था। मेरे दोस्त की बांह पकड़ते हुए वो बोला, वे अब भी वहीं हैं मिस्टर होम्स। जब मैं आया तो मैंने देखा कि कॉटेज में रोशनी है। हम इस मामले को अभी इसी वक्त सुलझा लेंगे। तो तुम क्या करना चाहते हो? होम्स ने उससे पूछा। मैं जबरदस्ती अंदर जाऊंगा और देखूंगा कि घर में कौन है। मैं चाहता हूं कि तुम दोनों भी इस बात के गवाह बनो और वहां मेरे साथ रहो। तो तुमने ऐसा करने की ठान ली है, अपनी पत्नी की चेतावनी के बावजूद कि अच्छा होगा अगर तुम रहस्य को खोलने की कोशिश ना करो। हाँ, मैंने सोच लिया है, मैं यही करूंगा। चलो, मैं सोचता हूं कि तुम ठीक कह रहे हो। दुविधा में पड़े रहने से अच्छा है कि हमें सच का पता चल ही जाए। हमें तुरंत चलना चाहिए। कानून की नजर में हम बहुत ही गलत काम करने जा रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल से ये ठीक ही रहेगा। वो बहुत ही अंधेरी रात थी और जब हम सड़क से पतली गली की ओर आए तो हल्की बारिश शुरू हो गई थी। ग्रांट मुनरो उतावला होकर आगे बढ़ा और हम पूरी तेजी से उसके पीछे थे। पेड़ों से छनकर आ रही रोशनी की ओर इशारा करके वो बोला, उधर मेरे घर की बत्तियां हैं और ये रहा वो कॉटेज जिसमें मैं जाने वाला हूं। हम गली में एक नुक्कड़ पर घूमे और वो इमारत बिल्कुल हमारे पास ही थी। काले अंधियारे में रोशनी की एक पीली पट्टी से मालूम पड़ रहा था कि दरवाज़ा पूरी तरह बंद नहीं था और ऊपरी मंजिल की एक खिड़की से तेज रोशनी आ रही थी। जब हमने ऊपर देखा तो पाया एक धुंधली सी आकृति पर्दे के पीछे हिलडुल रही है। ग्रांट मुनरो बोला, वो रहा वो प्राणी, देखो, तुम खुद देख सकते हो कि वहां पर कोई है। अब मेरे पीछे आओ और जल्दी ही हमें सब कुछ मालूम पड़ जाएगा। हम दरवाजे के पास पहुंचे, लेकिन अचानक एक औरत अंधेरे में से बाहर निकली और लैंप की पीली रोशनी में खड़ी हो गई। अंधेरे में मैं उसका चेहरा नहीं देख सका, पर उसने विनती करने वाले अंदाज में अपनी बाहें फैलाई हुई थीं। वो चिल्लाई, सुनो जैक, ऐसा मत करो। मुझे लग ही रहा था कि तुम आज शाम को आओगे। अपना इरादा बदल दो डियर, मुझ पर भरोसा करो, तुम्हें कभी भी पछताना नहीं पड़ेगा। ये मेरा वादा है।
मैंने तुम पर कुछ ज्यादा ही भरोसा कर लिया है एफी। मुझे जाने दो, मुझे जाना ही होगा। मेरे दोस्त और मैं इस मामले को आज यहीं खत्म कर देंगे। इतना कहकर मुनरो ने उसे परे धकेला और हम उसके पीछे चले गए। जब उसने दरवाजा खोला तो एक अधेड़ महिला उसके सामने खड़ी होकर उसका रास्ता रोकने की कोशिश करने लगी, लेकिन उसने उसे धक्का दे दिया और अगले ही पल हम सब सीढ़ियों पर थे। ग्रांट मुनरो उस रोशनी वाले कमरे में घुसा और उसके पीछे पीछे हम दोनों भी। वो बड़ा ही आरामदायक, अच्छे फर्नीचर वाला कमरा था और दो मोमबत्तियां मेज पर और दो मेंटल पीस पर जल रही थीं। कोने में एक लड़की थी जो एक डेस्क पर झुकी हुई थी। जब हम अंदर घुसे तो उसका चेहरा दूसरी ओर था, लेकिन हम साफ देख रहे थे कि उसने लाल रंग का फ्रॉक पहना था और उसके हाथों में लंबे सफेद दस्ताने थे। जब वो हमारी ओर घूमी तो आश्चर्य और डर से मेरी चीख निकल गई। वो चेहरा जो हमारी तरफ मुड़ा था एक अजीब नीले रंग का था और उस पर किसी तरह का कोई भाव नहीं था। अगले ही पल सारा रहस्य खुल गया। हंसते हुए होम्स ने बच्ची के कान के पीछे हाथ फेरा और उसका मुखौटा हटा दिया। वहां पर एक छोटी सी कोयले जैसी काली नीग्रो बच्ची बैठी थी जो हमारे आश्चर्य भरे चेहरों को देख देख कर अपने सारे सफेद दांत चमकाते हुए हंस रही थी। मैं उसकी हंसी देखकर हंस पड़ा, लेकिन ग्रांट मुनरो आंखें फाड़े देखता रह गया। उसका हाथ अपने गले पर था। वो जोर से चिल्लाया, इसका क्या मतलब है? उसकी पत्नी ने गर्व से सधे चेहरे से कमरे में आते हुए कहा, मैं तुमको इसका मतलब बताती हूं। तुमने मेरे न चाहने पर भी मुझे मजबूर किया है कि मैं तुम्हें बता दूं, और अब हमें इस बात को सही तरीके से लेना होगा। मेरा पति अटलांटा में मर गया था, लेकिन मेरी बच्ची बच गई। तुम्हारी बच्ची? उसने अपने गले में से एक बड़ा चांदी का लॉकेट निकाला। तुमने इसे कभी भी खुला नहीं देखा है। मुझे ये लगा कि ये खुलता नहीं है, ग्रांट मुनरो ने कहा। उसने एक स्प्रिंग को छुआ और लॉकेट खुल गया। उसमें एक आदमी की तस्वीर थी जो बेहद हैंडसम था और बुद्धिमान भी, लेकिन उसके चेहरे से साफ नजर आ रहा था कि वो अफ्रीकी है। एफी ने कहा, ये अटलांटा का जॉन हेब्रॉन है और इससे भला आदमी दुनिया में कभी शायद आया ही नहीं। मैंने इससे शादी करने के लिए अपनी पूरी बिरादरी से नाता तोड़ लिया और जब तक ये जीवित रहा मुझे एक बार भी ऐसा नहीं लगा कि मुझे अपने फैसले पर पछतावा हुआ है। ये हमारी बदनसीबी थी कि हमारी इकलौती संतान इसकी तरह काली थी। ऐसे संबंधों में अक्सर ऐसा होता है और नन्ही लूसी अपने पिता से भी ज्यादा काली है। लेकिन काली हो या गोरी, ये मेरी अपनी नन्ही बिटिया है और माँ की दुलारी है। इन शब्दों को सुन वो बच्ची दौड़ी हुई आई और अपनी माँ की ड्रेस में मुंह छिपाकर खड़ी हो गई।
एफी ने आगे बताया, जब मैं इसे अमेरिका में छोड़कर आई तो सिर्फ इसलिए क्योंकि इसकी तबीयत बहुत खराब थी और जगह बदलने से इसे नुकसान हो सकता था। मैंने उसे एक विश्वास पात्र स्कॉटिश महिला की देखरेख में छोड़ दिया, जो हमारी नौकरानी हुआ करती थी। मैंने एक पल के लिए भी अपनी बच्ची को त्यागने का विचार नहीं किया था, लेकिन जब मैं तुमसे प्यार करने लगी जैक, तो अपनी बच्ची के बारे में बताने से डरने लगी। तुम मुझे माफ करो, लेकिन मुझे डर था कि मैं तुम्हें खो दूंगी और इसीलिए मैं कभी तुम्हें बताने की हिम्मत नहीं कर सकी। मुझे एक को चुनना था और कमज़ोर होने की वजह से मैं अपनी नन्ही बच्ची से अलग हो गई। तीन सालों तक मैंने इस बात को राज ही रखा, पर फिर मुझे नर्स से पता चला कि बच्ची की तबीयत पूरी तरह से ठीक हो गई है। मेरे मन में उससे फिर से मिलने की तीव्र इच्छा पैदा हो गई। मैंने ये इच्छा दबाने की कोशिश की, लेकिन माँ की ममता को नहीं दबा पाई। मैं जानती थी कि ऐसा करने में खतरा है, लेकिन मैंने ठान लिया कि चाहे कुछ हफ्तों के लिए ही सही, मैं अपनी बच्ची को अपने पास ज़रूर बुलाऊंगी। मैंने नर्स को सौ पाउंड भेजे और इस कॉटेज के बारे में बताया, जिससे वो यहाँ पड़ोसी की तरह आ जाए और ऐसा न लगे कि मेरी उससे जान पहचान है। मैंने उसे ये हिदायत दी थी कि बच्ची को दिन के समय घर के अंदर ही रखा जाए और उसके चेहरे और हाथों को ढक दिया जाए, जिससे जो लोग उसे खिड़की पर देखें वे ये ना सोचें कि उनके इलाके में एक काला बच्चा है। अगर मैं इतनी सावधानी ना बरतती तो शायद ज्यादा अच्छा होता, लेकिन मैं इस डर से आधी पागल हो गई थी कि कहीं तुमको सच का पता न चल जाए। तुमने ही सबसे पहले मुझे बताया था कि कॉटेज में कोई आ गया है। मुझे सुबह का इंतजार करना चाहिए था, लेकिन खुशी के मारे मैं सो नहीं पा रही थी और इसलिए रात को ही बाहर निकल गई, क्योंकि मैं जानती थी कि तुम्हें जगाना मुश्किल होता है। लेकिन तुमने मुझे जाते हुए देख लिया और वहीं से मेरी परेशानी शुरू हो गई। अगले दिन मेरा राज तुम्हारी दया पर था और तुमने मुझ पर रहम किया। तीन दिन बाद नर्स और बच्ची घर से भागी ही थी जब तुम आगे के दरवाजे से आए थे। और अब आज रात तुम सब कुछ जानते हो और मैं तुमसे पूछती हूँ कि अब क्या होगा मेरी बेटी का और मेरा। इतना कहकर वो अपने हाथ जोड़े जवाब के लिए इंतजार करने लगी। दो लंबे मिनटों के बाद ग्रांट मुनरो ने चुप्पी तोड़ी और जब उसका जवाब आया तो मुझे बहुत अच्छा लगा। उसने नन्ही बच्ची को गोद में उठाया, उसे चूमा और फिर उसको गोद में लिए ही उसने अपना दूसरा हाथ पत्नी की ओर बढ़ाया और दरवाजे की ओर मुड़ गया। फिर वो बोला, हम इसके बारे में घर में आराम से बात कर सकते हैं। मैं बहुत अच्छा आदमी नहीं हूं एफी, लेकिन उससे तो अच्छा ही हूं जितना तुम सोच रही थी। होम्स और मैं गली तक उनके पीछे गए और फिर मेरे दोस्त ने मेरी बाह पर हाथ रखा। मैंने कहा, मेरे ख्याल से नॉर्बरी से ज्यादा हमारी लंदन में जरूरत है।
उसने उस रात बहुत देर तक इस केस के बारे में और कोई शब्द नहीं कहा। जब वो बेडरूम की ओर अपनी जलती मोमबत्ती लेकर जाने के लिए मुड़ा तो बोला, वॉटसन, अगर तुमको कभी भी लगे कि मुझे अपने हुनर पर घमंड हो गया है या किसी केस में मैं ज़रूरत से कम मेहनत कर रहा हूँ तो चुपके से मेरे कान में नॉर्बरी कह देना और मैं हमेशा तुम्हारा एहसानमंद रहूँगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये कहानी? इसके बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। एक और कहानी के साथ जल्दी ही फिर मिलते हैं। अलविदा।